namaskar doston, मेरा नाम गजेंद्र है। आज का जो video है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज के video के अंदर मैं एक ऐसा टॉपिक लेकर आया हूँ, मोस्टली बिगिनर्स के साथ में ये प्रॉब्लम होती है। जैसा कि मेरे पास कई बार कमेंट आते हैं कि सर जब कभी हम कुर्ती कटिंग करते हैं तो होता क्या है, जो आर्महोल होता है ना, ये बाजू के मुड्डे के बराबर में नहीं आता, या तो आर्महोल बड़ा आ जाता है या फिर बाजू बड़ी आ जाती है, या फिर बाजू छोटी आ जाती है आर्महोल बड़ा आ जाता है, यानी कि कुछ भी उल्टा सीधा हो जाता है, perfect तरीके से कटिंग नहीं हो पाती। लेकिन आज के video के अंदर मैं आपको दो ऐसे तरीके बताऊंगा बाजू कटिंग करने के जो आर्महोल के बिल्कुल बराबर आएंगे। पहला जो तरीका बताऊंगा उसके अंदर मैं आपको एक फॉर्मूला लगाना बताऊंगा, आप इस फॉर्मूले से कटिंग करेंगे तो जो बाजू होगी ना वो हमेशा आर्महोल के बराबर आएगी। और जो दूसरा तरीका बताऊंगा वो मैं उससे भी आसान बताऊंगा, बिना किसी फॉर्मूले के सिंपल तरीके से। यदि कोई सिक्स क्लास का बच्चा भी video देखेगा तो बाजू कटिंग करना वो भी सीख जाएगा। यदि दोस्तों आपको video हमारी पसंद आती है तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूं। तो दोस्तों देखें, कुर्ती की कटिंग मैंने ऑलरेडी की हुई है, ये बैक है और ये फ्रंट है। आपको सबसे पहले क्या करना है, सीना होता है ना उसका मेजरमेंट रखना है कितना है। अब ये मैंने जो कुर्ती कटिंग की थी, ये लास्ट video मैंने बनाया था तो उसमें मैंने इसकी कटिंग की थी। इनमें अपर ब्रेस्ट और लोअर ब्रेस्ट के अलग अलग मेजरमेंट थे। आपको लोअर ब्रेस्ट का मेजरमेंट लेना है। लोअर ब्रेस्ट का जो मेजरमेंट है बिना ल्यूजिंग के, अब ये तो मैंने कट किया हुआ है तो इसके अंदर मैंने तीन इंच की लूजिंग भी प्लस की हुई है। तो यहाँ से नापे आप कितना बन रहा है, ये ये बन रहा है दस इंच, दस चौक चालीस, यानी कि इनका जो सीने का मेजरमेंट है वो है सैंतीस इंच, ठीक है, जिसके अंदर मैंने तीन इंच की लूजिंग प्लस की हुई है, टोटल ये बन गया चालीस इंच। लेकिन जब कभी आपको बाजू कटिंग करनी है तो आपको सिर्फ ब्रेस्ट का मेजरमेंट लेना है, लूजिंग उसके अंदर नहीं रखनी। तो इनका जो मेजरमेंट है वो है सैंतीस इंच, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अब मैं बताता हूँ कि बाजू की सही तरीके से कटिंग कैसे करनी है। बाद में आपको नाप के भी दिखाऊंगा, एक एक चीज़ को बारीकी से समझाऊंगा और detail में explain करूंगा, ठीक है। ये देखें, मेरे पास में कपड़ा है, ये इसका सीधे वाला साइड है और ये इसका रॉन्ग साइड है। तो मैं इसको पहले इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेता हूँ। ये देखें दोस्तों, video को ध्यान से देखना, इस तरीके से देखें मैंने कपड़े को डबल फोल्ड किया है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, सिंपली इस कपड़े को इस तरीके से देखें फोर फोल्ड करना है, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, नीचे से जो छोटा बड़ा है ना ये, इसके बराबर हम कटिंग करेंगे। तो उसके लिए मैं बिल्कुल सीधा निशान लगा देता हूँ, ये देखें, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये वाला जो निशान है, ठीक है, यहाँ से आपको रखनी है बाजू की लंबाई। बाजू की जो लंबाई है वो है सेवन यानी कि सात इंच, ठीक है। सात की जगह मैं लूँगा साढ़े सात इंच, क्योंकि हाफ इंच चला जाता है बाजू को जोड़ने में, ठीक है। तो यहाँ पर एक बिल्कुल सीधा मैं निशान लगा देता हूँ इस तरीके से।
और एक से डेढ़ इंच ऊपर एक निशान मैं और लगाऊंगा बाजू को फोल्ड करने के लिए, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है, ये वाला जो हमने निशान लगाया है यहाँ से आपको तीन इंच ऊपर एक निशान और लगाना है, क्योंकि हम जब कभी बाजू कटिंग करते हैं तो उसके अंदर तीन इंच का डाउन रखते हैं, इस तरीके से, ये देखें। उसके बाद आपको क्या करना है, ये वाला जो निशान है यहाँ से आपको ढाई इंच की दूरी पर एक निशान लगाना है, ठीक है। ये निशान मैं बताऊंगा क्यों लगा रहे हैं, क्योंकि यहाँ तक हम बाजू की सीधी कटिंग करते हैं, उसके बाद में बाजू में गोलाई देते हैं, ठीक है। ये तो बिल्कुल सिंपल तरीका हो गया बाजू कटिंग करने का। अब मैं आपको बता रहा हूँ कि फॉर्मूला कौन सा लगाना होता है। मैंने आपको video को स्टार्टिंग में बताया, इनका जो सीने का मेजरमेंट है, ठीक है, वो है थर्टी सेवन यानी कि सैंतीस इंच, ठीक है। आपको कुछ भी नहीं करना, ठीक है, चाहे कोई भी साइज का सूट हो, चाहे छत्तीस साइज का हो, अड़तीस का हो, चालीस का हो, बत्तीस साइज का हो, किसी भी साइज का सूट हो, ये फॉर्मूला हर साइज में काम करेगा, ठीक है। ध्यान से समझना, इनका जो सीने का मेजरमेंट है वो है थर्टी सेवन यानी कि सैंतीस इंच। जितना भी सीने का मेजरमेंट है उसका आपको चौथा हिस्सा लेना है और उसमें हाफ इंच कम करना है, ठीक है। अब जो सैंतीस है, सैंतीस का चौथा हिस्सा कितना बनेगा, सैंतीस का आधा बनेगा साढ़े अट्ठारह यानी कि एटीन पॉइंट फाइव इंच, ठीक है। और साढ़े अट्ठारह का हाफ बनेगा सवा नौ, ठीक है। यानी कि आपको सैंतीस का चौथा हिस्सा लेना है, बनेगा सवा नौ, और उसमें भी आपको हाफ इंच कम करना है, ठीक है। आप सवा नौ में हम हाफ इंच कम करेंगे तो कितना बनेगा, वो बनेगा पौने नौ। और आपको इस तरीके से देखें तिरछा निशान लगाना है पौने नौ पर, इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ तो एग्जैक्ट आ जाएगा आपका armhole, ठीक है। एक बार मैं फिर से आपको explain कर देता हूँ, जितना भी सीने का मेजरमेंट है उसका चौथा हिस्सा लेना है और उसमें हाफ कम करना है, यानी कि हाफ इंच कम करना है। तो सीने का मेजरमेंट सैंतीस हो गया, सैंतीस का चौथा हिस्सा बन गया सवा नौ, और उसमें मैं हाफ इंच कम कर रहा हूँ तो बन गया पौने नौ। आपको इस तरीके से पौने नौ पर निशान लगाना है, ठीक है। और जो इनकी बाजू की गोलाई है, ठीक है, वो है तेरह इंच, तेरह का हाफ बन गया साढ़े छः, तो आपको सिंपली इस तरीके से साढ़े छः पर निशान लगाना है, ठीक है। और इस निशान को इसमें इस तरीके से मिलाना है, ये देखें, ठीक है। और ये मैं रख रहा हूँ इसमें एक्स्ट्रा मार्जिन, ठीक है। अब ये वाला जो मैंने निशान लगाया था ना, यहाँ से आपको गोलाई देना इसमें स्टार्ट करना है और यहाँ पे लाके इसको इस तरीके से मिलाना है, ये देखें, इस तरीके से, ठीक है। अब सिंपली इस निशान से आपको करनी है इसकी कटिंग। अब हम इसके अंदर करेंगे पौन इंच का डाउन इस तरीके से।
ये देखें, अब मैं इस बाजू को एक बार आपको आर्महोल से नाप के दिखाता हूँ। इस तरीके से, ये देखें मैंने इसको इस तरीके से रखा और ये देखें ये कुर्ती है मेरे पास में, ठीक है। अब हाफ इंच तो ऊपर से चला जाएगा बाजू को जोड़ने में, तो मैं इसको इस तरीके से फोल्ड कर देता हूँ, ठीक है। अब नापना यहाँ से इसको, ये देखें, ये देखें ये कितना एग्जैक्ट बाजू कटिंग हुई है, ठीक है। अब एक तरीका मैंने आपको बताया, अब दूसरा तरीका मैं आपको बताऊंगा, इससे भी सिंपल, ठीक है ना। ये देखें, ये मेरे पास में कपड़ा है, डबल फोल्ड है, इसको वापस में इस तरीके से, ये देखें डबल फोल्ड है, इसको मैं फोर फोल्ड कर लेता हूँ और इसके अंदर भी एक बार मैं निशान लगा लेता हूँ जैसे मैंने उसके अंदर लगाए थे। तो देखें दोस्तों, इसको ड्राफ्टिंग मैंने कर लिया है। यहाँ से देखें बाजू की लंबाई है और ये मैंने एक्स्ट्रा मार्जिन रख लिया है और ये तीन इंच पर निशान भी लगा लिया है और यहाँ से मैंने निशान भी लगा लिया है। अब आपको क्या करना है, पहला जो मैंने तरीका बताया था सीने का चौथा हिस्सा करके हाफ इंच कम करना है, लेकिन इसमें आपको कुछ भी नहीं करना, बहुत सिंपल है। इसको इस तरीके से पकड़ना है कपड़े को, ये देखें, ठीक है। वापस से कुर्ती को लेके आना है इस तरीके से देखें, और जो हाफ इंच है ऊपर से सिलाई में चला जाएगा, तो इसको मैं इस तरीके से फोल्ड कर देता हूँ, ठीक है। उसके बाद में आपको क्या करना है, ये वाला जो हमने निशान लगाया था ना, यहाँ पे इसको इस तरीके से रखना है और जो armhole है ये ऊपर जो हमने तीन इंच पर निशान लगाया था वहाँ जाके इसको इस तरीके से मिला देना है। बहुत सिंपल है, ये देखें, और एक निशान आपको यहाँ पे लगाना है। मैं एक बार फिर से आपको समझा देता हूँ। इसको मैंने हाफ इंच ऐसे फोल्ड किया, यहाँ पे मैंने इसको ऐसे रखा। ये बात आपको ध्यान में रहे, जो इसको मिलाना है ये ऊपर वाले निशान में मिलाना है, इसमें नहीं मिलाना, ठीक है, वरना बाजू की कटिंग हो नहीं पाएगी, ठीक है ना। इसको इसमें मिला देना सिंपली। उसके बाद क्या करना है, इसको इस तरीके से रखना है, जो भी बाजू की गोलाई है, जैसे कि तेरह इंच, तेरह का हाफ बन गया साढ़े छः, तो आपको साढ़े छः पर इस तरीके से निशान लगाना है और इस निशान को इसमें मिलाना है और एक्स्ट्रा मार्जिन रखना है, ठीक है। और उसी तरीके से आपको यहाँ से गोलाई बनानी है और यहाँ लाके मिलाना है और सिंपली इस निशान पर आपको इसकी कटिंग करनी है। तो देखिए दोस्तों, ये बाजू भी मैंने कट कर दी है, ठीक है। अब इसको भी मैं एक बार नाप के दिखा देता हूँ।
ये देखें, हाफ इंच तो ऊपर से चला जाएगा वही सिलाई में, और ये बिल्कुल इसके बराबर है, ठीक है। तो एक बाजू तो मैंने इसकी कटिंग की है, यानी कि ये भी डबल है, ये देखें इस तरीके से, ठीक है। और दो बाजू मैंने ये कट की थी पहले, ये देखें, ठीक है। अब ये दोनों बाजू आप रख के देखें बिल्कुल बराबर है, कोई माइनर सा फ़र्क होगा तो मैं कह नहीं सकता आधा इंच का, बट ये बिल्कुल बराबर है। ये देखें, वो फ़र्क भी मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि कई बार हम मार्जिन कम ज़्यादा ले लेते हैं। तो देखें दोस्तों, दोनों बाजू बराबर है। तो दोस्तों आज की video में सिर्फ इतना ही था कि बाजू की सही तरीके से कटिंग कैसे करें ताकि armhole के बिल्कुल बराबर आ जाए। और ये छोटी सी समस्या होती है, बट जो बिगिनर्स होते हैं उनको नहीं पता होता, तो उससे सूट की पूरी की फिटिंग ख़राब हो जाती है। यदि आपको हमारी video पसंद आई हो तो आप हमारी video को लाइक करें एंड चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूं। अब मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.